परुच काते रचिल्ला 26 महिना थी मात्र नर्मदा नदीनों नेरपी ने दरोज 20 किलोमीटर चाली नर्मदा मातानी परिक्रमा करता संत भरुच नजविक ना निल कंठेश्वर खाते पधारता अन्य परिक्रमा वासियो तेमश वक्तों ये संतना दर्शन करी आशिरवाद मिलव्याता बरुचिल्ला नी वहती अने समगर गुचरात नी गंगा तरीके प्रसिद्ध एवे नर्मदा नदीनों महिमा एवो शें कि विश्वमा आज ये केवी नदी छें कि जिनी परिक्रमा थाई शके शें आंतों दर वर्श हचारों लाखों लोकों नर्मदा नदीनी परिक्रमा करता हो शें परन्तु कदाश पहली वार नर्मदा नदीनी परिक्रमा हाल एक साचा संत कहिश्च काई तिवा सत गुरु दादा करी रहिया शें 41 मा दिवसे भरुष्णगर पासेना निलकंठेश्वर महादेव मंदिर खाते संतनी पद रामणी थता समग्रवातावन पुल्कीत थे गयु हतों छेला 24 मैना थी मात्र नर्मदा नदीनू निरपी आश्रे 32 किलोमेटर करता वधू अंतर बाबाय कापेंश परुष्णा निलकंठेश्वर महादेव खाते निरहारी बाबानू आगमन थता भाविक भक्तों और अन्य परिक्रमा वास्योई बाबाना दैशन करी धन्यता अनुभवी हती पुस्तिंत। निर्यत कि अंतर निलकंठेश्वर श्रेमदा करता भी और बाबान???? Śrī하醜ो शर्णां म्माँ Śrī गुरुबर्श शर्णां म्माँ लिवीर शेराम्मा उमुण नियुकति शीथवें शीक पर शेराम्मा ऐम श्यमाचर अमत जो को जीना भी सिखाती है और ये मा देखो ये हमारे गाउन अगर को प्रांट को आत्मा निर्भर भी बनाती है एक मा ही है जो आत्मा निर्भर बच्चे को बनाती है मा से हम आत्मा निर्भर है दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं जो हमें जीवन दे दे वो जीवन शक्ती के रूप में हमने वो साख्षाख उस नदी के रूप में हमने मान अर्वदा को पाया है असादारणा है विश्व विच्छात है कि भूम अंडल पर जब मान अर्वदा का प्राकट्टे हुआ इस धरा को उसके स्रीटरणों ने जब पावन किया तब जीवन का आरंब हुआ ये वो आध्यशक्ती जगट कल्यानी है जब इस प्रत्वी पर इसका प्राकट्टे हुआ तब जीवन का आरंब हुआ मान अर्वदा कि बड़ी आस्थास रद्धा के साथ विश्व इच्छात है परिक्रमा होती है वड़ी आस्थास रद्धा के साथ भक्ट ब्रेमी परिक्रमा करते है जुलिया में सिर्फ मान अर्वदा की परिक्रमा होती है हमें ये परिक्रमा हमारी मान्यता है परिक्रमा हमारी सनातनी परंपरा है हमें चिंतन करना पड़ेगा कारण हम परिक्रमा से ही इसको प्रारंब कर रहे संबाद को कि सिर्फ नर्वदा महिया की परिक्रमा होती है एक ऐसी महाशक्ती की परिक्रमा होती है जगठ में सिर्फ एक मात रहे दू नर्वदा की परिक्रमा बड़ी उमंग उत्साह के साथ करते हैं क्या है परिक्रमा क्यूं करते हैं हम परिक्रमा हमारी सनातनी परंपरा है परिक्रमा हमारी मान्यता है परिक्रमा जब हम परिक्रमा को हम पर ध्यान के इंदित करेंगे परिक्रमा एक सहर्षा में यदि बच्चे से पूछा जाए कि ये परिक्रमा मतलब एक चक्र एक इस्थान से वो भक्त प्रेमी प्रारंब करता है और पुना उसी इस्थान पर एक चक्र पूरा करता है तो उसकी एक परिक्रमा हो जाती अब हम अपने जीवन को देखें और सिर्फ जीवन कोई नहीं हम प्रक्तेट जीव को देखें यह जीव को देखें हम जगत को देखें हम ब्रह्मांड को देखें